नमस्कार Param Dwij. मेरा प्रश्न यह है कि आखिर अध्यात्म है क्या और लोगों का आध्यात्मिक लक्ष्य क्या होना चाहिए?
आप तो बहुत छोटी उम्र के हैं।
जी सर।
कितनी उम्र है आपकी?
अठारह साल सर।
अठारह साल। बैठिए बैठिए प्लीज, बैठिए बैठिए। देखिए, सबसे अच्छी बात तो यह है कि आपकी जागरूकता है और आपके मन में इतना बड़ा क्वेश्चन आया, जिसका उत्तर जो है सभी लोग खोज रहे हैं कि अध्यात्म क्या है। अध्यात्म को हम लोग, हम लोग का मतलब सब लोग धर्म से या विश्वास से जोड़ने की कोशिश करते हैं कि आपका कोई बिलीफ सिस्टम है, आपकी एक विचारधारा है जो आपकी आपकी परवरिश के हिसाब से आगे बढ़ी है। आप जिस भी धर्म में या कहीं भी भारतीय हैं आप, तो जैसे जैसे आपकी परवरिश हुई है, जैसे जैसे आपकी सोसाइटी के साथ इंटरेक्शन हुई है 18 साल की उम्र तक, आपने जो कुछ सीखा, देखा, जो रिचुअल्स किए, जो धार्मिक गतिविधियां की, उसके हिसाब से आपकी एक सोच जो है वो बनती है। जबकि आध्यात्मिकता को चाहे हम किसी धर्म या किसी भी विचारधारा से जोड़ने की कोशिश करें, आध्यात्मिकता जो है वो निरपेक्ष है। आप एक बात सोचिए, हम बात करते हैं धर्मनिरपेक्षता की, सभी लोग बात करते हैं भारत में
जी।
कि भारत जो है धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। भारत धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र हो सकता है, सरकार धर्मनिरपेक्ष हो सकती है, संविधान धर्मनिरपेक्ष हो सकता है, लेकिन धर्म कैसे धर्मनिरपेक्ष हो सकता है?
जी।
धर्म की तो अपनी विचारधारा है और उसी हिसाब से कोई भी धर्म धर्मनिरपेक्ष नहीं हो सकता। जिस व्यवस्था में धर्म है, जिस राष्ट्र में धर्म है अलग-अलग, वो राष्ट्र सभी लोगों को विकसित करने के लिए अपने संविधान के अनुसार से धर्मनिरपेक्ष हो सकता है या होने की कोशिश कर सकता है या होता है, लेकिन धर्म धर्मनिरपेक्ष नहीं हो सकता। लेकिन व्यवस्था या सरकार या राजा धर्मनिरपेक्ष हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन आध्यात्मिकता 100% धर्मनिरपेक्ष है।
आध्यात्मिकता का किसी भी धर्म से कोई भेदभाव नहीं है। हर धर्म के अंदर एक ही आध्यात्मिकता है। हर धर्म की मंजिल परमात्मा को पाना है। हर धर्म का जो पर्पस है वो लोगों को आध्यात्मिकता की तरफ ले जाना, स्पिरिचुअलिटी की तरफ ले जाना, बॉडी कॉन्शियसनेस से दूर करके सोल कॉन्शियसनेस की तरफ ले जाना और परमात्मा की मंजिल तक पहुंचना। उनकी विचारधारा जो भी हो कि परमात्मा कौन है, एक अलग एंटिटी है या नहीं है, या एक ही है हम सब कुछ, वो अलग-अलग बात हो सकती है। वो धर्मों की बात है क्योंकि वो अलग-अलग विचारधाराएं हैं। लेकिन जो उसके मूल में है वो स्पिरिचुअलिटी है, क्योंकि पहुंचना वहीं है, रास्ते अलग-अलग हैं। तो अध्यात्म जो है, पहला क्वेश्चन आपका ये था कि अध्यात्म क्या है। अध्यात्म जो है वो आपको आपसे जोड़ता है, और जब आप आपसे जुड़ते हैं तो आप परमात्मा से जुड़ते हैं, क्योंकि तार एक ही है, ऊर्जा एक ही है, और उस जुड़ाव के कारण आप उस मंजिल तक पहुंचने में कामयाब हो सकते हैं। तो ये तो अध्यात्म क्या है। अध्यात्म से आपको चीजों की और तथ्यों की स्पष्टता मिलती है, क्या सही क्या गलत। क्योंकि जब हम सही और गलत का निर्णय करते हैं तो वो निर्णय हम मन से करते हैं, और मन जो है बायस्ड है, मन जो है कंडीशन्ड है, मन को तराशा गया है आपके द्वारा नहीं, समाज के द्वारा, और वो उसी तरह से सोचता है, और फिर हम अपने आप को जस्टिफाई करते हैं। तो एक तो वो रुकावट बंद हो जाती है, और जैसे वो रुकावट बंद होती है वैसे वैसे आपको असलियत पता लगने लगती है कि वास्तविकता क्या है, और उस वास्तविकता का जो ज्ञान है उसके लिए स्पिरिचुअलिटी एक तरीका है। और आपका दूसरा प्रश्न था,
लोगों का आध्यात्मिक लक्ष्य क्या होना चाहिए?
देखिए, आध्यात्मिक लक्ष्य जो है, अगर आप मुझसे पूछें तो लक्ष्य सिर्फ एक है, और वो लक्ष्य है कि हमें ये जीवन मिला है, इस जीवन में हम क्यों आए हैं, हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है। हमारे आने के इस जीवन में बहुत सारे कारण हैं।
हमारी जो ऊर्जा है उसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं कि हम पृथ्वी पर मनुष्य रूप में आते हैं, लेकिन आने के बाद फिर समाज की कंडीशनिंग और दूसरी चीजों से हमारे मन के ऊपर जो संस्कार पड़ते हैं वो कर्मों की वजह से वो हमें दोबारा फिर से इस जन्म मृत्यु के चक्र में लेके आते हैं। तो जो हमारा पर्पस होना चाहिए इस जीवन में आने का, वो उस ऊंचाई को हासिल करना है, उसे आप एनलाइटनमेंट कहो या कुछ भी कहो, अपनी चेतना के स्तर को इतना ऊपर लेकर जाना है कि आप परमात्मा समान हो जाओ, आपको कोई भेदभाव नजर नहीं आए। आप अपने कर्मों के, पिछले कर्मों के और इस जन्म के कर्मों के सभी प्रभावों को नष्ट कर दो ज्ञान के द्वारा। और जब अगर ऐसा हो जाएगा, और यह मुमकिन है, और जब ऐसा हो जाएगा तो कोई कारण नहीं है कि आपको पृथ्वी पर फिर से दोबारा आना पड़े, इस जन्म में दोबारा से आना पड़े। आप उसे मोक्ष कहें। और एक शुद्ध चेतना के रूप में हमेशा हमेशा के लिए परमात्मा में समाहित हो जाना, इस शरीर से मुक्ति पाना। बहुत सारे और भी आध्यात्मिक लोग हुए हैं, जैसे बुद्ध की बात करें तो पहली बात क्या बोलते हैं कि जीवन दुख है। हाँ, दुखों के कारण है, कारणों का निवारण है। तो ये सब आध्यात्मिकता का जो रास्ता है वो उस लक्ष्य की तरफ लेके जाता है। और हमारा जो जोर है उस रास्ते पर वो निष्काम कर्म योग का है कि आप कर्म करो लेकिन बिना किसी फल की इच्छा के। जो भी करो, जितनी भी आपकी निपुणता है किसी भी चीज में, उसका उपयोग इस तरह से करो कि परमात्मा की संरचना में, दाता की इस सृष्टि में आप एक सकारात्मक योगदान करो। और निष्काम कर्म करते हुए अपने कर्मों के प्रभावों को नष्ट करो। जब कर्म नहीं रहेंगे तो कोई बंधन नहीं रहेगा, और कोई बंधन नहीं रहेगा तो आपको इस सृष्टि में दोबारा जन्म लेने की जरूरत नहीं रहेगी और आप उस द्वार तक पहुंच जाओगे जहां तक पहुंचना बहुत मुश्किल है, लेकिन वो एकमात्र लक्ष्य है इस जीवन का।